Hello viewers, welcome back to my channel again. Great solution institute में आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम है मुकुल और आज आपको बताने वाला हूँ tally prime के अंदर वो फीचर जो कि काफ़ी यूज़फुल है और मैं समझता हूँ कि आपको आना ही चाहिए अगर आप इन्वेंट्री संभाल रहे हैं तो। अब इन्वेंट्री का मतलब क्या होता है? स्टॉक। अब देखा होगा जब हम बाज़ार में जाते हैं किसी शॉपिंग मॉल के अंदर तो वहाँ पे जब बिलिंग करवाते हैं तो वो अपने एक मशीन से एक, एक स्कैनर से वो स्कैन करता है कोड और जो प्राइस होता है वो ऑटोमेटिकली आ जाता है। लेकिन आपने एक बात देखी होगी कि अगर हम क्वान्टिटी लेते हैं एक तो रेट कुछ और होता है, लेकिन अगर क्वांटिटी कुछ और लेते हैं लाइक तीन लेते हैं तो रेट कुछ और होता है, अगर दस से ऊपर लेते हैं रेट कुछ और होता है। तो वो क्या है? बेसिकली वो है प्राइस लेवल कि हमने बेस्ड ऑन क्वांटिटी रिक्वायर्ड जो हमें चाहिए उसके हिसाब से कस्टमर को अट्रैक्ट करने के लिए वहाँ पे स्कीम लगा दी है क्या कि अगर आप इतने पीस लोगे, इतने नंबर्स लोगे तो आपको रेट ये पड़ने वाला है, अगर ये लोगे तो ये पड़ेगा और ये लोगे तो ये पड़ेगा। तो बात ये है कि ये रेट डालेगा वो होगा कौन? वो होगा आपका tally का ऑपरेटर जो कि tally में डाटा एंट्री पंच कर रहा है, या फिर हम बात करते हैं जो उसके अकाउंट संभाल रहा है, जो उसकी बिलिंग संभाल रहा है। लेकिन एट the spot बात करें कि वो उसके हाथ में नहीं होता कि बोले अच्छा पुरी साहब आप आए हो, चलो कोई नहीं 120 बनते हैं आप 100 दे दो, ऐसा नहीं होता। जो बिलिंग पे अमाउंट आएगा वही देना होगा। तो बिलिंग सेट कैसे करेंगे, हर एक आइटम का प्राइस सेट कैसे करेंगे और कितने ऑर्डर पे क्या स्कीम देनी है, डिस्काउंट देना है कि नहीं देना, वो सब आज हम कवर करने वाले हैं इस फीचर के अंदर। इसका नाम है price list. शुरू करने से पहले कहना चाहूँगा कि जो कोई व्यूअर इस चैनल पर पहली बार आया है, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन पर प्रेस भी कर लें ताकि जब भी कोई ऐसी वीडियो आए उसकी नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो बिना देर किए। जैसा कि आप देख पा रहे हैं स्टॉक पे मैं आपको दिखाऊं तो मेरे पास कुछ नंबर ऑफ आइटम्स हैं जो पहले से ही परचेज हैं और मैं यहाँ पे बात करता हूँ किसकी, वायरलेस माउस की। तो मेरे पास स्टॉक में पड़े हैं 500 पीस जिसका आइटम प्राइस है तीन सौ पचास रुपये। अब इस पर मुझे स्कीम लगानी है, ठीक है, कि अगर एक लेगा तो रेट कितना होगा, अगर दो लेगा तो कितना होगा, दस से कम होगा तो कितना लेगा, दस से ऊपर होगा तो कितना होगा, ठीक है। उसके लिए मुझे क्या करना होगा, इन्वेंट्री में जाके मुझे प्राइस लेवल ऑन करना होगा। तो मैं चलता हूँ पहले यहाँ पे गेटवे ऑफ tally पे, उसके बाद मैं यहाँ पे करूँगा क्रिएट और यहाँ पे देखूँगा मुझे मिलेगा प्राइस लेवल। मैं यहाँ पे करता हूँ एंटर। अब देखिए यहाँ पे दो पहले से बने हुए हैं, ओल्ड कस्टमर न्यू कस्टमर। अब यहाँ पे बात समझने की है कि जैसे अभी दिवाली आने वाली है, है ना, या फिर कभी दशहरा निकल गया है, होली आएगी, क्रिसमस आएगा, न्यू ईयर आएगा, बसंत पंचमी आएगी, कितने फेस्टिवल्स आते हैं हिंदुस्तान के अंदर, है। तो हर एक टाइम पे ऑफर निकला होता है। वो ऑफर में क्या लगा होता है कि ये चीज़ इतने की MRP है, इतने का पड़ेगा, इतने क्वांटिटी लेंगे तो इतने का और कम हो जाएगा, ऐसा होता है ना। तो आप यहाँ पे ऑफर भी क्रिएट कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने क्लास में बताया था कि ओल्ड और न्यू कस्टमर की जो मेरे कस्टमर पुराने हैं जो जुड़े हुए हैं मेरे साथ, उनके ऊपर मैं डिस्काउंट दूंगा टू परसेंट का या फाइव परसेंट का, जो नए हैं उनको मैं नहीं दूंगा। तो वो डिपेंड करता है कि ऑफर आप क्रिएट कर रहे हो कि नहीं कर रहे हो, उसके लिए भी यूज़ होता है प्राइस लेवल। बट मैं इन दोनों को स्किप कर रहा हूँ और मैं यहाँ पे नया बनाऊँगा ताकि आपको क्लियर हो। और वो नया क्या है, मैं यहाँ पे बना देता हूँ किसके नाम से, Like computer एसेसरीज के ऊपर। तो ये मैंने जो है बनाया एक प्राइस लेवल जिसका नाम है कंप्यूटर एसेसरीज। एंटर किया, ये मेरे लेवल यहाँ पे बन गया और सेव हो गया, लेकिन अभी इसके अंदर कोई आइटम मैंने फिक्स नहीं की। इसके बाद अगर हमारी कोई पर्टिकुलर आइटम ग्रुप के अंदर है तो मैं ग्रुप पे जाऊंगा, लेकिन क्योंकि मेरी जो आइटम थी वो ग्रुप के अंदर नहीं थी, बाहर थी, प्राइमरी के अंदर पड़ी हुई, तो मैं यहाँ पे जाऊंगा price list में स्टॉक कैटेगरी के अंदर। जैसे ही मैंने एंटर किया तो यहाँ पे मैंने लिया ऑल आइटम्स और ये प्राइस लेवल का नाम आ गया कंप्यूटर एसेसरीज, और एप्लीकेबल कब से हो, ये हो हमारी आज की डेट से, means twenty six of October two thousand twenty three. Enter किया। अब ये देखिए, ये सारी वो आइटम है जो मेरे सामने के सामने शो हो रही है प्राइमरी के अंदर। तो यहाँ से मैंने लिया वायरलेस माउस, एंटर किया तो ये बता रहा है क्या कि मेरे पास इसकी जो कॉस्ट प्राइस है वो तीन सौ पचास रुपये है, ठीक है। अब मुझे सेट करना है कि जब हम स्कैन करेंगे वहाँ पे तो कितने का वो शो करेगा। तो यहाँ पे आ रही है क्वांटिटीज़ और बता रहा है कि फ्रॉम और लेस देन। अब यहाँ बात समझने की है कि अगर मैं लेस देन करता हूँ फोर तो उसका मतलब क्या है, वो नंबर जो चार से कम होता है, और वो क्या होता है एक, दो और तीन। तो अगर मैं यहाँ पे लेस देन फोर करूंगा उसका मतलब क्या है कि वो चलेगा तीन तक। उसका मतलब क्या है कि अगर आप तीन तक ले रहे हो तो जो रेट होगा आपका बेचने का वो होगा चार सौ पचास रुपये। डिस्काउंट अगर है डाल सकते हो, नहीं तो कोई नहीं। ओके, एंटर करता हूँ। चार से लेके ग्यारह मीन्स दस तक, आइटम चार हो, पाँच हो, छः हो, सात, आठ, नौ या फिर दस, दस तक भी करेंगे क्योंकि मैंने ग्यारह से कम किया है, तो रेट आपका होगा चार सौ पचास रुपये, बट डिस्काउंट आपको मिल जाएगा कितने का, पाँच परसेंट का। लेकिन अगर ग्यारह से ऊपर बाय करते हो तो आपका रेट क्या होगा, चार सौ पचास रुपये। अगर आपको रेट कम करना है तो कम भी कर सकते हो, जैसे मैं रेट कम कर दिया कितना, फोर फोर्टी रुपीज़, और डिस्काउंट हो कितना, टेन परसेंट, ठीक है। और मैंने यहाँ पे किया एंड ऑफ द लिस्ट. तो ये हमारा एक आइटम का हो गया। अब इसी तरह मुझे और आइटम का भी ऐड करना होगा। अगर मल्टीपल आइटम का ऐड करूंगा तो उसके लिए टाइम भी चाहिए, तो वीडियो लंबी हो जाएगी। तो मैं आपको यहाँ पे एक ही करके बता रहा हूँ। तो आप जैसे मैंने वायरलेस माउस का किया है वैसे आप और आइटम का भी कर सकते हो। अब बात समझने की क्या है कि मैंने किया क्या है कि लेस देन फोर का मतलब क्या है कि मीन्स तीन तक, कि अगर तीन तक मैं लूँगा तो रेट पड़ेगा फोर फिफ्टी, डिस्काउंट कोई नहीं है। अगर मैं लूँगा क्वांटिटी चार से लेके दस तक तो रेट पड़ेगा चार सौ पचास, बट पाँच परसेंट डिस्काउंट भी है उसके ऊपर। और अगर लेता हूँ ग्यारह से ऊपर तो रेट पड़ेगा चार सौ चालीस रुपये, मीन्स दस रुपये कम हो गए, और उसके साथ साथ डिस्काउंट मिलेगा टेन परसेंट का एक्स्ट्रा। तो मैं करता हूँ यहाँ पे enter, end of the list and बाहर। अब क्योंकि वो एप्लीकेबल था मेरा छब्बीस अक्टूबर से, तो उसकी जो एंट्री हम करेंगे सेल की वो छब्बीस अक्टूबर या उसके बाद की होनी चाहिए। अगर आप पहले करेंगे तो दिक्कत हो जाएगी, तो वो नहीं लेगा। मैं स्केप करता हूँ और यहाँ पे जाता हूँ वाउचर। तो मैंने डेट लिया ट्वेंटी सेवन्थ ऑफ अक्टूबर, सेल करता हूँ, यहाँ मैंने किया सेल, पार्टी नेम कैश ले लेता हूँ, अदरवाइज आपको उधार दे दिए तो उधार भी कर सकते हो, इट्स अप टू यू। मैं यहाँ पे करता हूँ कंट्रोल ए, कंट्रोल ए। जैसे ही मैं करूँगा देखिए यहाँ ऑप्शन आ रही है प्राइस लेवल की, तो मुझे लेना है कंप्यूटर एसेसरीज। अगर कोई ऑफर नहीं चल रहा आप यहाँ से कर दो नॉट एप्लीकेबल, बट मुझे ऑफर लगाना है तो मैंने किया computer accessories. Sales account GST करना है तो लगा लीजिए, मैं विदाउट जीएसटी कर लेता हूँ ताकि लंबी वीडियो ना हो। सेल्स किया मैंने, आइटम का नाम क्या था, अब वो सिर्फ लगाया था मैंने वायरलेस माउस के ऊपर, तो वहीं चलेगा और किसी पे काम नहीं करेगा। मैंने लिया वायरलेस माउस, कितने पीस चाहिए, अब मैंने यहाँ पे लिया तीन पीस। जैसे तीन लूँगा तो देखो क्या होगा, रेट जो है ऑटोमेटिकली आएगा चार सौ पचास रुपये। अब यहाँ पे डिस्काउंट कॉलम नहीं आ रहा तो आपको ऑन करना पड़ेगा, तो मैं यहाँ पे स्केप करके पीछे आता हूँ और पहले मैं एफ इलेवन में जाके डिस्काउंट कॉलम को येस कर लेता हूँ। Use discount column on invoice, इसको मैंने किया येस, कंट्रोल ए करके यहाँ से बाहर आ गया। आइटम का नाम था वायरलेस माउस। इसके बाद हम यहाँ पे क्या लेंगे, क्वांटिटी। अब मैंने यहाँ पे दिया क्या, तीन पीस, तो रेट आया चार सौ पचास, डिस्काउंट में कुछ भी नहीं है। अब ये बता रहा नेगेटिव स्टॉक तीन, क्योंकि मैंने बिटना लिया है गोडाउन। मेरा गोडाउन क्या है, मेरी गोडाउन है मेन लोकेशन, तो मैं यहाँ पे लूँगा मेन लोकेशन क्योंकि पाँच सौ पीस यहाँ पड़े हुए हैं। मैं लेता हूँ पाँच पीस। जैसे मैंने पाँच किया तो देखिए क्या हुआ, डिस्काउंट ऑटोमेटिक पिक हो गया पाँच परसेंट का। लेकिन जैसे ही मैं यहाँ पे पाँच की जगह पे मैं यहाँ पे करता हूँ कितने, पंद्रह पीस, तो रेट क्या हो जाएगा, देखिए फोर फोर्टी, ठीक है, और डिस्काउंट कितना हो गया टेन रुपीज़। तो ऑटोमेटिकली जो है ये पिक करेगा, हमें मैनुअली एंटर करने की ज़रूरत नहीं है। तो इसको बोलते हैं प्राइस लेवल, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है। जब भी हम पीओएस के ऊपर काम करते हैं, पॉइंट ऑफ सेल के ऊपर, तो इसका बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल है, जहाँ पे हमें हर एक आइटम के ऊपर आइटम रेट फिक्स करना होता है कि क्या रेट है, क्या डिस्काउंट है एज पर द स्लैब, ताकि जब कोई बिलिंग कर रहा होता है, जब वो क्यूआर कोड स्कैन करेगा तो उसको दिक्कत ना हो, रेट वही आएगा जो वहाँ पे मेंशन किया होगा। तो ये था फीचर प्राइस लेवल। उम्मीद करता हूँ समझ में आ गया होगा। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दें, दोस्तों को भी शेयर कर दें, और हाँ, जाने से पहले फिर कहूँगा कि चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लें ऐसे ही यूज़फुल वीडियोज़ के लिए। So keep learning with us, अपना ख्याल रखिएगा, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद।